नमस्कार दोस्तों मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ आपका खास प्रोग्राम ट्रेंडिंग भुष्पृरी बिलकुल अपने इस प्रोग्राम में जैसा कि आप सभी को पता है कि हम हां हम आप सभी के लिए लेकर आते हैं कुछ ऐसी जानकारियां कुछ ऐसी खबरे जो की शोशल मीडिया पर खास ख़बरों में मानी जाती है भुजपे इंडॉस्ट्री के अंदर और वो पूरे दिन में क्या कुछ स्पेशल हुआ है क्या कुछ खास रहा है ये सारी जानकारी हमाँ सभी को अपने इस प्रोग्राम के जरिये बताते हैं तो चलिए बिना देर शुरुआत करते हैं आप सबसे पहले हमारे पास जो ख़बर आई हुई है वो हमारे भुषपे इंडॉस्ट्री के देसी हीरो यानि की खेसारी लाल यादब के साथ जुड़ा हुआ है देसी हीरो खेसारी लाल यादब के फिल्म दुलहिन गंगा पार की चर्चा कितनी ज़्यादा हो चुकी है ये किसी से छुपी नहीं है इसके बाद फाइनली अब इस डेट इस फिल्म के रिलीजिंग डेट आउट हो चुका है ये पक्का हो चुका है कि ये फिल्म में 11 माई को रिलीज होगी लेकिन उससे पहले दर्शको की तरफ दर्शको के लिए खेसारी लालियादब ने एक खास तौफा दिया है तो आईए ह ये वीडियो के रूप में ना होका आउडियो में MS के साथ रिलीज किया गया है गाना लोगों को इतना जादा पसंद आया कि सिर्फ 24 घंटे के भीतर पांच लाग से भी जादा व्यूज मिल चुके हैं इस गाने को ये सारी लालियादब के गाने लोगों को हमेशा पसंद आते हैं धुकर धुकर नाम से मशूर हुए इस गाने में उनके अपॉसिट रोल में को एक्ट्रेस काजल राखवानी है यशी मूजिक के ऑफीशर योटुब चैनल पर इस गाने के लिरिक्स में का फिश्तानदार है इस गाने के लिरिक्स आजाद सिंग ने लिखे है और प अब के दुलीन गंगापार के फिल्म में खिसाय लाल यादव प्रयांका सिंग वधुकर धुकर गाना गाते हुए दिखाई दिये है इसी के साथ हम आप सभी को ये भी जानकारी दे दे कि खिसाय लाल यादव की ये फिल्म 11 मई को बिहार के सिनेमा घरों में रिलीस की अब ये फिल्म रिलीज होने के पहले ही शोशल मीडिया पर फिल्म के गाने रिलीज हो रहे हैं जो कि दर्शकों को काफी जादा पसंदार है अब गाने की बात कर रहे हैं तो आप सबी को बता दे कि जहां खिसार लाल यादब के फिल्म का ये गाना आज रिलीज हुआ है वही दूसरी तरफ इसी फिल्म का दूसरा आइटम सॉंग यानि प्रमोशनल सॉंग जो कि खेसारी लाल यादब और आमरपाली दुवे का है शोशल मेरिया पर खेसारी ने इस बात की जानकारी दी है कि बहुत जल्द उनका इसी इस विल्म का ये गाना भी रिलीज होने वाला है जिस गाने के बोल है मरद अभी बच्चाबा आमरपाली के साथ खेसारी का पहली बार ऐसा सॉंग आने वाला है जो दर्शको को काफी समय से इंतिसार है दर्शको के का खुद खेसारी और आमरपाली को भी गाने का रिलीज होने का काफी समय से इंतिसार है अब देखना यह है कि ये गाना जब रिलीस होता है कब तक रिलीस होता है क्युकि खेसारी ने भी जानकारी देदी है Social Media घ्जरी और आमरपाली ने भी लेकिन रिलीस कब तक होता है ये दोनों में से किसी में बताया नहीं है तो अब इतना इंतजार किया है तो कुछ समय और देखते हैं ये रिलीज कब होता है लेकिन इससे पहले हम आपको बता दे कि आमरपाली और खेसारी ने क्या कुछ कहा है इस काने को लेकर दो भोचपरी Super Star खेसारी लाल यारक की फिल्म दुल्हिन गंगा पार के का आइटम सौंग का इंतजार हर किसी को था क्यूकि इस गाने में पहली बार खेसारी लाल यारक के साथ भोचपरी के लगी आदाकारा आमरपाली दुवे नज़रा रही थी जी हाँ आमरपाली और खेसारी का गाना मरद अभी बच्चा बा जो कि आज शोशल मीडिया पर रिलीस होने की जानकारी दी जा रही है जी हाँ खेसारी ने अपने शोशल मीडिया के जरिये दर्शकों को ये जानकारी दी है और आमरपाली ने भी अपने इंस्टा पर खेसारी के साथ की अपनी फूटो शेयर करते हुए कैप्शन बॉक्स में दिखा है कमिंग सून खेर आप सभी को बता दे कि आज खेसारी के इस फिल्म का गाना रिलीज किया जा रहा है जिस गाने को कुछी घंटों में साथ लाख से भी जादा वियूस मिल चुके है और खेसारी की तरफ से इस गाने के रिलीज होने के बाद कही जा रही है जिसके लिए खेसारी इस गाने को अब तक साथ लाख लोगों ने देखा है जिस गाने के बोल है दुकुर दुकुर आपकी जानकारी के लिए बता दे कि 11 मैं को बिहार की सिनेमा घुरों में ये फिल्म भी रिलीस कर दी जाएगी इस बात की जानकारी इस बार फिल्म के निर्देशक और निर्माता नुद्दी है ऐसी ख़बर आई है यानि की बहुत जल्द दर्शकों का इंतिजार खत्म होने वाला है तो दिखा अपने दोस्तों की केस तरीके से काचल राग इस समय हमारे आमरपाली दूबे काफी जादा अपने गानों को अलग अलग गाने को लेकर काफी जादा चर्चाओं में है लेकिन इस बार खेसारी और आमरपाली का नाम एक साथ जुड़ चुका है अब बढ़ते हैं अगली खबर की और हमारे पास जो अगली खबर है वो हमारी भूश पर इंडूस्ट्री की लैला यानि की काचल रागवानी के साथ जुड़ा हुआ है जहां इन दिनों के सारी अपनी फिल्म और आमरपाली अपने आइटम सॉंग को लेकर बिज़ी चल रही है तो वहीं काचल रागवानी का आज शोशल मीडिया पर एक पोटो वारल हुआ है जिसे लेकर खबरे काफी तेजी से बैड़ गई है कि काचल रागवानी का जो फिल्म से से पोटो आया है वो उसमें काफी ज्यादा उदास नजार आ रही है लेकिन ऐसा क्या हो गया जिसके वज़़ा से काचल रागवानी फिल्म के सेट पर ही उदास हो गई है क्या बात हुआ है कहीं कोई फिल्म कर ये जो जानकारी दीजारी वो फिल्म से जुड़ी है ये रियल है ये तो खेल हम आपको ख़बर में बताएंगे ही लेकिन काजल का इस फिल्म जो इस समय पर उनके फिल्म मैंने उनको सजन चुल लिया कि शूटिंग कर रही है उस जरियो वहां से उस फिल्म के सेट से ये पोटो आई है जो हम आपको बताने वाले हैं कि आखिरकार ऐसा क्यों हुआ है देखिया हमारी रिपोर्ट इन दिनों उत्राखंड और देहरादूर में एक बहुत ही दिल्चस्प फिल्म की शूटिंग हो रही है बरे जोडो शोरों से अब काजल रागवानी खेसारी के अलावा किसी और सूपरस्टार के साथ नजर आने वाली है इसलिए दरशुकों की नजरे ना सिर्फ इस फिल्म पर बनी है बलकि इस फिल्म से जुड़ी काफी सारी तस्वीरे भी देखने को मिल रही है जैसे दरशुकों में कोतु हुल मचा खुब सूर्ती सभी का दिल चुरा रही है हाली में फिल्म के सेट से काजल के एक तस्वीर सामने आई जसमें काजल बड़े ध्यान से स्क्रिप्ट देखती और पढ़ती और समस्ती नजर आए लेकिन तस्वीर में उनके एक्सप्रेशन ऐसे थे जैसे कि वो रो रही हो लेक सेट पर खिली खिली आपको नजर आती थी और आज कल मैंने उनको सदन चुन लिया कि सेट पर काजल हमेशा थोड़ी सीरियस नजर आने लगी है फिल्म आई थी चैंपियन बिल्कुल बाइबात कर रही हो सनी देवल की फिल्म चैंपियन की जिसमें सनी देवल के साथ एक छोटे बच्चे की कहानी बहुत अच्छे से दर्शाई गई थी तो वहीं आइस बार हमारी भूचपी इंडॉस्टी में भी चैंपियन फिल्म के चैंपियन नाम से फिल्म बन रही है जो कि भूचपी इंडॉस्टी की फिल्म है और इसमें रवी किशन मेगा स्टार रवी किशन के साथ अंजना सिंग को कास्ट किया गया है इस विल्म की शूटिंग किस कदर से हो रही है हम आपको बताएंगे अपनी रिपोर्ट में तो चले शुरुबात करते हैं देखिया हमारी रिपोर्ट भूचपी के मेगा स्टार रवी किशन और अंजना सिंग की नई फिल्म चैंपियन की शूटिंग के शुरुआत हो चुकी है जी हां हाली में इस फिल्म का महरत भी संपन किया गया है साथ ही फिल्म की शूटिंग के श लग रहा है कि ये फिल्म का ये गाना सबसे ज़्यादा रोमेंटिक गाना होने वाला है जिस गाने में आक्टर और एक्टरस दोनों के वीच काफी ज़्यादा रोमेंटिक सीन को फिल्म आया जा रहा है वैसे आज आप सभी को बता दे कि इस गाने में अगर लुक की बात कर तो आज की समय पर जी हां तो आप सभी को बता दे कि इस समय पर रमीश किशन और अंजना सिंग अपने फिल्म सन की दरोगा की शूटिंग कर रहे हैं बॉलीवुड में अपने एक्शन के लिए जाने जाने वाले हीरो सनी देवाल की हिट फिल्म चैंपियन तो आप सभी को यादी होगी जिस फिल्म में सनी का एक बच्चे की कहानी बहुती अच्छी तरीके से दिखाया गया था तो वहीं भोशप्री में भी अच्छी कहानियों पर फिल्म में बनने की शुरुबात हो चुकी है इसी कड़ी में इंडिया ई-कॉमर्स और जीबिका फिल्म के बैनन तले निर्देशक धीरस ठाकुर के प्यम चैंपियन की शुरुबात कर दी गई है वैसे जिस फिल्म के शुरात की गई है उस फिल्म में भोशप्री के मेगा स्टार रवीकिशन और उनकी एक समय में रही फिल्मी हमसपर यानि आजना सिंग को कास्ट किया गया है वैसे इस फिल्म की स्टोरी बॉलीवुड के फिल्म से मिलती जुलती है या नहीं ये तो समयानी पर पता चलेगा लेकिन अगर Bollywood की फिल्म में सनी दिवल की वजह से वह फिल्म हिट हुई है सथी है तो जब भोच्परी के मेगा स्टार जी हाँ जब भोच्परी के मेगा स्टार रवी किशन की फिल्म और उनके एक्शन्स से दर्शकों को क्यों नहीं पसंद आएगा आपको बता दे कि चैंपियन में भोचपरी सुल्तान के नाम से महशूर वर्स्टाइल एक्टर राजू सिग माही और गदर टू में अपने फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाले किशन रॉय मोखे भूमिगा में है तो देखा है अपने दोस्तों यह थी आपको भूचपरी इंडॉस्टिक की ऐसी ख़बरे जो कि आज की समय में आज की दिन के लिए सब से बड़ी ख़वर मानी जा रही टी और सबसे बढ़ी ख़वर थी हमारे भूचपरी इंडॉस्टिक के लिए उमीद करती हूँ आप सभ प्रोग्राम में कमेंट बॉक्स के जरिये लिखकर पूछ सकते हैं हम कोशिश करेंगी कि आपके सभी सवालों का जवाब दे सके फिलाल आज के इस प्रोग्राम में इतना ही और भूझपरी से जोड़ी तमाम बड़ी ख़वर को जानने के लिए आप देखते रहें नेक्स ना भूझपरी तब तक देखते रहें नेक्स नाइन न्यूज भूझपरिया और मुझे दीजे जाजा मश्क्राइब नेक्स्ट नाइन न्यूज भूझपरिया के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई